नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक यादव, परमवीर चक्र विजेता वीर अब्दुल हमीद की सरजमी गाजीपुर का निवासी हूँ। और जैसा कि आप लोग वीडियो में देखे होंगे कि वाराणसी डिफेंस एकेडमी का वीडियो हर जगह वायरल हो रहा है। हर जैसे कि हर ग्रुप में, हर ground में, हर तरह के लोग देख रहे हैं। ऐसे ही वीडियो मेरे पास भी आया, मैं भी उस वीडियो को देखा तो मैंने सोचा कि क्यों ना जाकर वहाँ पर वाराणसी डिफेंस एकेडमी के ground में जाकर उसकी जानकारी लें और मैं अपने भाई को साथ में लेके आया हूँ ताकि इसके भी एडमिशन के बारे में जानकारी ले, लिया जा सके। और चलिए बात करते हैं, यहाँ के डायरेक्टर manoj sir हैं, यही हमको आगे की जानकारी बताएंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि फिजिकल की तैयारी कभी कहीं भी हो जाती है, लड़के रोड पर दौड़ लेते हैं, ground में दौड़ लेते हैं, कहीं पर भी जाकर दौड़ लेते हैं। लेकिन इस एकेडमी की खास बात डायरेक्टर सर से जानेंगे कि इसके अलावा मेन चीज़ होती है हमारा एग्ज़ाम रिटन होता है, उसी के बारे में इनसे हम जानकारी लेंगे। तो सर यहाँ पर इसके अलावा और किसकी तैयारी होती है रिटर्न उटर्न के बारे में?
थैंक यू दीपक जी, धन्यवाद आप हमारे एकेडमी में आए और बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। जैसा कि आपने क्वेश्चन किया कि सर फिजिकल के अलावा क्या-क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ कि फिजिकल आपको कहीं भी मिल जाएगा, जैसे आपने भी बोला है, लेकिन मोस्टली इंपॉर्टेंट है रिटन। रिटन क्यों इंपॉर्टेंट है कि 100 नंबर का फिजिकल और 100 नंबर के रिटन के ऊपर army के जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो लगभग ये मान कर चलो कि सिर्फ और सिर्फ रनिंग पे फोकस करते हैं, भूल जाते हैं वो कि हमें पढ़ाई करना है, रिटर्न में निकालना है।
रिटर्न भी निकालना है।
army के अक्सर लड़के पढ़ने में कमज़ोर, दौड़ने में फास्ट होते हैं। और इस चीज़ को हम भली भांति जानते हैं कि अगर किसी लड़के की नौकरी लगाना है तो आपको उसको पढ़वाना पड़ेगा, और ये लड़के करना नहीं चाहते, या तो उनको मेरिट का अनुभव नहीं है, और मेरिट का अनुभव न होने की वजह से एज निकल जाता है, टाइम निकल जाता है, और वो मेरिट की चीज़ों को भांप ही नहीं पाते हैं। और दूसरी चीज़ कम रह गया रनिंग का, फिजिकल का। मैं बता रहा हूँ आज एकेडमी इतनी एक्टिव क्यों हो रही है। एकेडमी के अंदर एक डिसिप्लिन है, तरीका है, रेगुलरिटी है, और यहाँ के जो ट्रेनर हैं, गार्जियन हैं, वो टाइमली वर्क कराते हैं। इसी के अकॉर्डिंग अगर आपके ground के ऊपर आप दौड़ रहे हैं तो आप अपने मन मर्जी के हो जाते हैं। आए तो आए, नहीं आए तो कंधे पर रख कर चल दिए, 2 घंटा दौड़े, नहीं दौड़े, अपने अकॉर्डिंग चलते हैं आप। लेकिन वीडीए क्या करती है, वाराणसी डिफेंस एकेडमी क्या करती है कि इसी के अकॉर्डिंग आपको प्रॉपर वे मिलाती है। आपका 4 बजे शाम को अगर रनिंग स्टार्ट है तो 3:30 से 3:45 से ही सारा प्रोग्राम बनना शुरू हो जाता है, जबकि ऐसा गांव में नहीं है। अगर सुबह 6 बजे है, अगर आपको आसकत लगता है, ठंडी लगता है, कुहरा, आप सो जाएंगे, बट यहाँ ऐसा नहीं है। तो रेगुलरिटी यहाँ बना रहता है और किसी सक्सेस के लिए रेगुलरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपके और एकेडमी के फिजिकल की अकॉर्डिंग मैंने एक चीज़ समझाया। दूसरी चीज़, लड़के जिस चीज़ से सबसे भागते हैं वो रिटर्न। वीडीए में वही मेन है।
वही मेन है।
अगर आपको वीडीए में रहना है तो रिटर्न रिटर्न कहना है, मतलब आपको रिटर्न पढ़ना है, टेस्ट लेना है, नंबर जानना है और आपके गार्जियन तक ये पहुंचाया जाता है। आप एक बार दो बार पेपर देते हैं, आपको समझ में आ जाता है कि अरे मैं गांव में रहता तो ये मुझे नहीं मिलता और इसके बिना काम नहीं चलेगा। दूसरी चीज़, जो लड़का गांव में दौड़ रहा है, अपने ground पे दौड़ रहा है, पढ़ नहीं रहा और उसी के बगल वाला लड़का यहाँ भाग कर आ जा रहा है, वो कमज़ोर ज़रूर है लेकिन इससे तेज़ दो महीने में ज़्यादा में हो जाता है। दो महीने में उससे ज़्यादा तेज़ हो जाता, पढ़ा लिखा बन जाता और उसको समझ में आ जाता क्या क्वेश्चन आएगा क्या नहीं आएगा, वो मार खाने के चांस कम रहे।
जैसा कि सर ने बताया है कि फिजिकल के अलावा रिटन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा कि सर ने बताया कि फिजिकल से फिजिकल के साथ साथ रिटन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पर। तो सर हम आपसे पूछना चाहेंगे, मेरे भाई का मैंने एडमिशन यहाँ पर कराने आया, army में कराने के लिए आया हूँ, तो क्या इसके अलावा भी कुछ फैसिलिटी है यहाँ की, इसे किस चीज़ की तैयारी कराई जाती है?
जी हाँ, इसके अलावा और भी फैसिलिटी है वीडीए के अंदर। आपको <coughs> army के अलावा यूपीपी का यूपीपी का तैयारी कराया जाता है और यूपीपी का जो तैयारी कराया जाता है फिजिकल और रिटर्न के साथ। दूसरी चीज़, जैसे आपने बताया कि पूछा कि ये कैसे होता है, मेरे यहाँ पे हम लोग ये देखते हैं कि लड़का यूपीपी के लिए आया है तो कोशिश करते हैं कि उसको army army और यूपीपी में वो कंबाइंड देखता है कि मार्च में अगर मान लीजिए पेपर है और नोटिफिकेशन यूपीपी का आने वाला है, तो हम कोशिश ये करते हैं कि लड़के को army के नाम पे फिजिकल कराया जाए एडमिशन लेकर और कोचिंग कराया जाए यूपीपी का, ताकि army का army का अगर रनिंग करता है तो यूपीपी का रनिंग हो जाएगा और यूपीपी का अगर रिटर्न करता है तो यूपीपी में पास हो जाएगा, army का भी पास हो जाएगा। क्रॉस वाइज कराते हैं, एक ही पैसे में सब कुछ हो जाएगा, यूपीपी भी पढ़ लेगा और army भी पढ़ लेगा, दोनों साइड से मजबूत भी हो जाएगा। ये सुविधा है हमारे पास।
जैसा कि सर ने बताया कि army के अलावा और भी जैसे कि यूपीपी की भी तैयारी यहाँ पर कराई जाती है। अब हम सर से सीधा जानकारी ये लेंगे कि यहाँ की जैसे कि खाने के बारे में शेड्यूल क्या है यहाँ का।
Thank you दीपक भाई। आपको पता है कि सारा इंक्वायरी करने के बाद मुझे पता है कि लड़का जाता है लास्ट में खाने पीने पे और रहने पे। मैं आपको यहाँ शेड्यूल बताना चाहूँगा कि यहाँ रहने के लिए आपको बहुत लग्जरी बंदोबस्त है, ऑलरेडी आपने एकेडमी लोगों ने देखा भी होगा, आप भी देख लेंगे। और रह गया खाने पे, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो खाने का बंदोबस्त है, सुबह नाश्ता दिया जाता है, ब्रेकफास्ट दिया जाता है। रनिंग करके लड़का जब आता है तो उसको नाश्ता दिया जाता है। नाश्ते के अंदर उसको एक अंडा दिया जाता है, नाश्ता दिया जाता है, पूरी सब्जी होता है, कभी चना होता है, कभी वगैरह पास्ता होता है। ये अलग अलग शेड्यूल हर रोज़ नाश्ते का अलग होता है।
हफ्ते भर में सात दिन में सात प्रकार का
सात दिन में सात तरीके का नाश्ता होता है। अगर अंडा नहीं खाता है तो अंडा अगर नहीं खाता लड़का तो उसको केला दिया जाता है।
वेज है तो।
और वेज नाश्ते में तो हमेशा रहता ही है। दोपहर के खाने में होता है दाल, चावल, रोटी, सब्जी जो भी है, ये दोपहर का खाना तकरीबन रेगुलर होता है। शाम के खाने में अगर संडे है तो लड़के को चिकन दिया जाता है। अगर वो लड़का चिकन नहीं खाता है तो उसको पनीर अब्लिक मशरूम की सब्जी दी जाती है। बुधवार को अंडा कढ़ी शाम को दिया जाता है। अगर अंडा कढ़ी लड़का नहीं खाता है तो मशरूम अब्लिक पनीर की सब्जी दी जाती है। उसके अलावा सातों दिन अलग अलग तरीके का खाना बनता है, जो कि कभी छोला है तो कभी दूसरा सब्जी है, इस टाइप का खाना बनता है। साथ में मैंने एक चीज़ आपका छोड़ दिया था, दूध।
जी।
हम लोग दूध सुबह नहीं देते हैं, शाम को देते हैं, पर डे दूध देते हैं। सुबह अंडा देते हैं, शाम को दूध देते हैं, संडे को चिकन देते हैं, एक संडे मछली देते हैं, बुधवार को अंडा कड़ी देते हैं। इस तरीके से हम लोग वेज नॉन वेज को सारा कंडीशन बिल्कुल बांट के और एक लग्जरी खाना देते हैं, संतुलित भोजन देते हैं, क्योंकि हमें पता है फिजिकल एकेडमी है।
एक प्रकार संतुलित भोजन।
फिजिकल एकेडमी के लिए अगर हम अच्छा डाइट नहीं देंगे तो हम लड़के से रिजल्ट की उम्मीद नहीं रखेंगे।
जी।
जी सर।
जैसा कि manoj sir ने बताया कि यहाँ के खाने पीने की व्यवस्था, रहने की भी, ground भी हम देख लिए हैं, पास में ही है। बहुत अच्छा वहाँ पर दौड़ने की व्यवस्था, रनिंग, खेल कूद, हर एक प्रकार की व्यवस्था है। और यहाँ पर ये जो संस्था है वो रोड के जस्ट सामने ही है, ज़्यादा दूर पर नहीं है। मुझे तो ये संस्था बहुत अच्छी लग रही है और क्योंकि मैं अपने भाई का एडमिशन इसी में ही कराऊंगा और आपको भी यही सलाह दूंगा कि इस संस्था में आएँ, वाराणसी डिफेंस एकेडमी में आएँ और अपना एडमिशन लें। मैं तो एडमिशन कराने जा रहा हूँ अपने भाई का।